नमस्कार दोस्तों, स्वागत है सभी का आपके अपने YouTube channel SB medicine में। आज हम बात करेंगे A to Z N S syrup के बारे में। इसके क्या क्या यूजेज हैं, बेनिफिट्स हैं, प्रिकॉशन है, आपको क्या क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं, जानकारी के लिए इस video को पूरा जरूर देखें। और अगर आपने अभी तक इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि आपको हर video की नोटिफिकेशन मिलते रहे। A to Z N S syrup Alkem laboratories का बेस्ट क्वालिटी प्रोडक्ट है, जिसकी प्राइस है एक सौ साठ रुपये पर पैक। ये दो सौ एम एल के पैक में आते हैं, जिसका कंटेंट्स होता है energy, carbohydrate, sugar, protein, fat और भी इसमें काफ़ी सारे विटामिन हैं और मिनरल्स भी हैं। इसका यूज़ आप डॉक्टर की सलाह के अनुसार करें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। ये सायरप आपको डॉक्टर के प्रिस्क्राइब पे सभी मेडिकल स्टोर पे मिल जाएगी। A to Z N S syrup एक बेस्ट मल्टीविटामिन, मल्टीमिनरल और आस्टाजेंथिन सायरप है। इस सायरप का यूज़ न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी यानी पोषक तत्वों की कमी के उपचार में कहते हैं। जैसे कि अगर आपको खून की कमी है, यानी आपको एनीमिया, मेगालोब्लास्टिक एनीमिया, शरीर में बहुत ही ज़्यादा कमजोरी रहती है, अगर आपको उठते बैठते टाइम आपकी आंखों के आगे अंधेरा तक छा जाता है, पाचन तंत्र कमजोर है आपका और इस कारण आपको भूख की कमी रहती है, विटामिन की कमी है, आंखों से संबंधित कोई भी समस्या है या कोई दृष्टि विकार है, आपके चेहरे पर काफ़ी सारे मुहासे हो गए हैं, आपको हाई ब्लड प्रेशर रहता है, या फिर आपका किसी भी काम को करने में कोई मन नहीं लगता है, दिन भर अरुचि रहती है, आपको आलस बना देता है, आप किसी भी काम करने में प्रॉपर रूप से कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पा रहे हो, आपके हाथ पैरों में और मांसपेशियों में जकड़न और दर्द रहता है, तब इस सायरप का यूज आपको काफी आराम दिलाएगा। इसके साथ ही अगर आपको हार्ट से संबंधित कोई समस्या है, आपको थियामिन की कमी है, आपको सेल्स डैमेज हो गए, अगर आपके माइग्रेन का दर्द है, स्किन से संबंधित आपको कोई भी समस्या है, आपके बाल झड़ रहे हैं, दस्त लग गए हैं और विल्सन डिसीज है, सेलेनियम की कमी है, हाथ पैरों में झुनझुनी होना और सुन्नापन रहता है और आपको हार्ट नप रोग है, तब भी ये काफ़ी इफेक्टिव है। आपको मानसिक समस्याएं हैं, कोई पुराना घाव है जो कई दिनों से ठीक नहीं हो रहा है, तो ऐसे घाव को भरने में भी काफ़ी इफेक्टिव है। साथ ही आपको हाई कोलेस्ट्रॉल है, डायबिटीज़ अगर आपको समस्या है डायबिटीज़ की, आपका वजन नहीं बढ़ रहा है, चेहरे पर दाग धब्बे हो गए हैं और चेहरे का निखार बिल्कुल खो गया है, तब ऐसे में आपके चेहरे की चमक बढ़ाने में ये काफ़ी असरदार दवा है। इनके साथ ही आपको अगर दिन भर चिड़चिड़ापन रहता है, आपको नींद नहीं आती है, आपकी हड्डियां अगर कमज़ोर हैं तो हड्डियों को मजबूत करने और आपकी इम्यूनिटी बढ़ाने में भी ये काफ़ी इफेक्टिव दवा है। आपको नाखूनों से संबंधित कोई भी समस्या है, हार्मोनल डिसबैलेंस की समस्या है, इनके अलावा भी आपको इसके और भी कई सारे यूजेस आपको देखने को मिल सकते हैं, जो कि एक्सपर्ट डॉक्टर्स अपने पर्सनल एक्सपीरियंस के अनुसार किसी भी अलग बीमारी में आपको यूज में लेने की एडवाइस दे सकते हैं। जान लेते हैं इसका डोज के बारे में। तो अगर बच्चे इसका यूज़ कर रहे हैं तो नॉर्मली ढाई से पाँच एम एल आप इसे सुबह शाम दें, और बड़े अगर इसका यूज़ कर रहे हैं तो बड़ों में से पाँच से दस एम एल सुबह शाम लेने की कहा जाता है। पर अलग अलग मरीज और उनकी कंडीशंस पर डिपेंड करता है कि इसका वास्तव में डोज क्या रहेगा। तो बेटर ये रहेगा कि जितना और जैसे आपको डॉक्टर ने बताए हैं वैसे ही आप इसका यूज़ करें।
साइड इफेक्ट की अगर अपन बात करें तो वैसे तो इसके कोई भी ज़्यादातर साइड इफेक्ट नहीं होते हैं या फिर इसके कोई भी मेजर साइड इफेक्ट नहीं होते हैं, पर कुछ जो कभी कभार आपको नजर आ सकते हैं, जैसे कि उल्टी होना, जी घबराना, कब्ज रहना और दस्त लग सकते हैं। वैसे साइड इफेक्ट कुछ टाइम के लिए होते हैं, कुछ समय बाद अपने आप ठीक हो जाते हैं। हाँ, अगर इनके अलावा या फिर अगर लंबे टाइम तक आपको ये साइड इफेक्ट बने रहते हैं तब ऐसे में आप इसका यूज़ बंद कर दें और तुरंत अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें। तो फ्रेंड्स, उम्मीद है आपको वीडियो जरूर पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.